आज दिल्ली में लगबग 74,000 टोटल करोना के केस हो चुके हैं 74,000 काफी केस हैं लेकिन इसको अगर हम थोड़ा समझने की कोशिश करें तो मैं यही कहूंगा कि अभी स्थिती काबू में है चिंता की बात है लेकिन घबराने की बात नहीं है कुछ दिन पहले तक हम लोग लगबग 5-6,000 टेस्ट रोज किया करते थे जब हम 5-6,000 टेस्ट रोज कर रहे थे तो 2-5,000 केस रोज आते थे पॉजिटिव हमने टेस्ट की संख्या बढ़ा के 18,000 कर दी पिछले कुछ दिनों से 18-20,000 टेस्ट रोज हो रहे हैं तो 3 गुना हमने टेस्ट की संख्या बढ़ा के कर दी तो जाहिर तोर पे जब टेस्ट इतने बड़े स्केल पे कर रहे हैं तो केसे भी थोड़े से बढ़ रहे हैं तो जैसे जब हम 5-6,000 टेस्ट रोज कर रहे थे तो 2-5,000 केस पॉजिटिव आते थे अब जब 18,000 केस रोज कर रहे हैं तो अब 3-3,500 केस इतने ही बढ़े हमने टेस्ट 3 गुने कर दिये लेकिन पॉजिटिव केस 2-3,000 पहले 2,000 आते थे अब 3,000 आने लगे तो जाहिर दोर पे मान लिजे कल हम 1,000,000,000,000,000,000 टेस्ट करेंगे तो केसे थोड़े से ज़्यादा आएंगे अच्छी बात ये है कि 74,000 टोटल केस अभी तक हुए इन में से 45,000 लोग ठीक हो चुके हैं तो लोग बड़ी तेजी से जल्दी जल्दी ठीक हो रहे हैं जादा टेस्ट करने के वज़े से जादा संख्या बढ़ती हुई दिख रही है लेकिन लोग ठीक बहुत तेजी से हो रहे हैं 2400 के करीब टोटल लोगों की अभी तक मौत हुई है दिल्ली में आज की डेट में 26,000 टोटल पेशेंट हैं अभी करोना के 26,000 टोटल पेशेंट हैं उन 26,000 में से केवल 6,000 हॉस्पिटल में हैं बाकि सब अपने घर पे अपना इलाज करा रहे हैं बाकि सारे पेशेंट माइल्ड थोड़ा बुखा रहे हैं थोड़ी खासी हैं ऐसे हैं 6000 पेशेंट अस्पतालों के अंदर हैं मैं पिछले कुछ दिन का डेटा देख रहा था 19-20 तारिख के बाद से 26 तारिख हो गई ना पिछले एक हफते में टोटल बेड की संक्षा जो बेड पेशेंट सभी है जो बेड पेशेंट सभी हैं जो बेड्ग उख्यूपाइड हैं वो लगबग 6000 के करीब रही है मतलब कभी किसी दिन 6000 ए ऑसे दिनde 6000 बेड है किसी दिन 62 है किसी दिन Calling आजाती है किसी दिन। तीन साड़े तीन हजार मरीज नए आ रहे हैं। लेकिन इन नए मरीजों को हॉस्पिटल के बेड्स की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ रही है। इसका मतलब ये सीरियस मरीज नहीं हैं। दिल्ली में जितने लोगों को करोना हो रहा है वो माइल्ड करोना हो रहा है। हल् लगबग उतने ही लोगों को अस्पताल जाने की जरूर्ट पढ़ रही है तो बेड की रिक्वाइर्मेंट जो है अपने दिल्ली में वो अब 6,000 पिछले एक हफते से लगबग 6,000 बेड की जरूर्ट है और अभी हमारे पास दिल्ली में साड़े 13,000 बेड हमने तयार करके हैं अस्पतालों में साड़े 13,000 बेड इस टाइम अपने तयार हैं उसमें से साड़े 7,000 बेड खाली हैं और केवल 6,000 बेड पे पेशेंट हैं और ये 6,000 बेड पिछले एक हफते से लगावतार कॉंस्टेंट आ रहा है मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में अगर जरूरत पड़ी तो शायद हो सकता है ICU के बेड के जरूरत पड़े अब हमें लोगों की जान बचाने के लिए हो सकता है ICU के बेड बढ़ाने पड़े तो हम दोनों ही कर रहा है हाला कि हमने आज 13,500 हजार बेड हमारे पास है साड़े 7,000 हजार बेड खाली है फिर भी आज हमने cabinet करी थी कैबिनेट में हमने बुराडी के अस्पताल में साड़े चार सो बेड और बढ़ाने की पर्मीशन दे दी उसका पैसा सैंक्शन कर दिया दिल्ली के बैंकेट हॉल्स के अंदर अभी आप लोगों ने ख़बारों में पढ़ाओगा मैं परसो गया था एलन जेपी हॉस्पिटल के सामने एक बैंकेट हॉल है उस बैंकेट हॉल के अंदर सौ बेड का हमने इंतिजाम किया है ऐसी दिल्ली के जगे जगे बैंकेट हॉल के अंदर हम बैंकेट हॉल को अस्पताल के साथ जोड़ देंगे उस बैंकेट हॉल में हम बैड दिल्ली के कई स अगर बाइचांस जदा जरूरत पड़ती है तो हम उसके तैयारी कर रहे है बीच में कुछ दिन ऐसे थे जून के महीने के पहले अफते में गाज़ की कमी हुई थी ते मेरे पास भी खुब फोन आते थे रात रात भर निए हैं लोगों के फोन अटेंड करता था उनके लिए बेड का इंतजाम करता था इस हस्पताल में, उस हस्पताल में, अब इस ठीती कंट्रोल में है, अब काफी होटलों को अंदर हमने पिछले 10 दिन में लगबग 3.5 तीन हजार बेड्स का इंतजाम किया होटलों के अंदर, उनको हमने हस्पतालों से टैच कर दिया, इस वजे से beds इतने बढ़ रहे हैं और आने वाले टाइम में banquet hall में beds लेंगे, बुराड़ी अस्पताल तियार हो जाएगा, और भी कई सारे steps उठा रहे हैं। साथ में ICU के अंदर beds बढ़ा रहे हैं जी टीबी hospital में, राजीव गांधी hospital में और LNJP में। इन तीनों के अंदर ICU के beds के बहुत बड़े स्थर के उपर हम मत्रा बढ़ाने जा रहे हैं। ताकि अगर serious मरीजों को जरूरत पड़े, तो उसकी हमारी तैयारी होने चाहिए। मौत के अंदर करोना से लोग अगर करोना, पहली बात तो भवान करें करोना होई ना आपको। अगर करोना हो भी जाए, तो आप सही सलामत ठीक हो जाए। करोना की वज़े से मौत नहीं होने चाहिए। उसे रोकने के लिए उसे कम करने के लिए हमने दो बहुत महतवपून कदम उठाया एक तो है पलाजमा थेरेपी आपने सुना ओगा कुछ दिन पहले मैं पलाजमा थेरेपी का दिक्र किया करता थो दिल्ली पहला राज्य था पूरे देश में जहां प्लाजमा थेरापी को हम लोगों ने बड़े इस उत्सा के साथ शुरू किया हुआ हमने इसके ट्राइल किया एलेंजेपी एस्पताल में इसके ट्राइल हुए 29 केसे के उपर ट्राइल किये गए और उनके नतीजे बहुत अच्छे आए उन नतीजों को फिर हमने केंदर सरकार में सब्मिट किया अब हमें 200 और पेशेंट्स के उपर प्लाजमा थेरापी करने की इजाज़त मिली है तो सरकारी एस्पतालों में एलेंजेपी और राजीव गांदी एस्पताल में प्लाजमा थेरापी की इजाज़त मिली है और इसके बाद कई सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने भी प्लाजमा थेरेपी की इजाज़त ले लिया है कई सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी इस ताइम प्लाजमा थेरेपी कर रहे है इसके नतीजे ये दिखाते हैं कि अगर कोई moderate patient है अगर कोई बहुत severe patient है, ventilator पे है, multi-organ failure हो चुका है ऐसे patients को तो शायद प्लाजमा थेरेपी से बचा पाना मश्किल हो लेकिन जो लोग अभी जिनकी हालत जादा बिगड़ी नहीं है उनको अगर दिया जाए तो उनकी हालत को आगे बिगड़ने से रोका जा सकता है ऐसा अभी तक के नतीजों ने दिखाया है तो प्लाजमा थेरेपी के जरीए हमारी उमीद है कि हम मौत को कम करने में शायद सफल हो पाएं LNJP अस्पताल के नतीजे ये दिखाते हैं LNJP अस्पताल में पहले डेली जितनी मौत होती थी आज उससे आधी से भी कम हो गई हैं पिछले कुछ दिनों में जब से प्लाजमा थेरेपी शुरू किया तो हमें उमीद है कि आने वाले समय में इस से हम इसको कम कर पाएंगे दूसरी चीज़ करोना में सबसे ज़्यादा परिशानी होती है कि मरीज का ओक्सीजन का लेवल अचानक कम हो जाता है एक आम आदमी का ओक्सीजन का लेवल 95 होना चाहिए अगर यह 90 से कम हो जाए तो यह खत्रा माना जाता है 85 से कम हो जाए तो बहुत सीरियस माना जाता है अब इसमें जैसे अगर आपका ओक्सीजन लेवल 90 हो जाए या 85 हो जाए तो आपको सांस लेने में तकलीफ होती है बहुत जादा breathlessness होती है, सांस रुकती है, बहुत जादा आपको तकलीफ होती है, लेकिन कुछ patients ऐसे भी हैं, इस बीमारी में, जिसमें ये देखा गया कि oxygen का level बहुत कम हो गया, लेकिन कोई symptoms ही नहीं है, और अचानक फिर drop हो जाता है और अचानक इसकी मौत होती है, तो इसक इतने लोग घरों में जिनका इलाज चल रहा है, home isolation में हैं, mild पे mild symptom वाले हैं, ये symptom बिना लक्षन वाले मरीज हैं, जिनको करोना है लेकिन कोई लक्षन नहीं है, ऐसे सारे मरीजों के घर में हम लोगों ने oximeter पहुंचा दिया, हो सकता कुछ ये बच्चे हों, लेकिन लग अगबग सारे मरीजों के घर में, oxymeter हम लोगों ने पहुंचा दिया, ये oxymeter आपका सुरक्षा कवच है, जिन जिन लोगों को oxymeter मिला है, कोशिश करके हर घंटे दो घंटे में बड़ी oxygen नाप लेना, बड़ी असान होता है, उंगली में लगा के आप oxygen आदे मिन आप सकते अगर आपका oxygen level 94 के नीचे आजाए, आप तुरंथ हमें फोन कर देना, आपके घर पे oxygen emergency में भिजवा देंगे और जुरूप पड़ेगे तो आपको अस्पताल मेडमिट कर देंगे, तो ये oxymeter आपका सुरक्षा कवच है, आप अगर oxygen अपनी नापते रहोगे, तो उमीद क करते हैं कि फिर आप ठीक रहोगे, मैंने कल एक मरीज हैं जिनका घर में इलाज चल रहा है, कानन साब, उनसे फोन पे बात की थी मैंने, उनसे मैंने पूछा, कि ऑक्सीमेटर मिल गया, उनको मिल गया, वो कह रहे हैं बहुत खुश हैं वो, मैं एक बर यापको वाली उनसे जो मेरी बात्चेत हुई वो मैं सुनाना चाहता हूँ कि अश्कुम को खोड़ाइ लस्चे बाता है, तो थोड़ा प्राबलम होती है, खतरना को जाता है, 95 से और नीचे चलाजाए तो और बहुत ज्यादा को जाता है, और इसमें कभी कभी पेशिन्ट को वैसे तो ऑक्सीजन लेवल नीचे चाह जाता है, तो प्रेथलेस नेस हो लोगों को हमने यह अक्सीजिन मीटर पल्स मीटर भीजाया मिल गया पर नाप रहे हैं आप अपना ओक्सीजिन बिल्कुल रभ दो दो फिंटे में नाप लिया कर इसमें चानक कई बर गिर जाता ओक्सीजिन तो कितना है अभी आपका oxygen level? मेरा जो है 97.6 है बहुत अच्छा है घर में कौन को होने आपके हैं? सर मम्मी है और वाइफ है वो बच्चे हैं सर अपके अलग कमरे में रह रहे हो ना? हंजी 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 रोज आड़ा औकर भणा करें आप जल्दी थीकों जल्दी स्वस्थों ऐसी में इटाम ना करता हूं करिंग तो आप लोगों मैं भी इस और जो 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 लोग बीमार है भगवान से प्राक्ष्थना करता हूं जल्दी स्वस्थ हूँ और जो जो लोग बिमार नहीं हैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनको करोना बिल्कुल ना हो शुक्रिया यूए स्वस्थ